ये देखिए, कैसी लग रही है ये ये रैड वेलवेट कपकेक, आ रहा है न मुमें पानी, अब आप सोच रहे होंगी कि बहुत कठिन होगा बनाना, विश्वास मन ये आप बिना माइक्रोवेब, बिना अवंग, बिना अंडा, बहुत ही आसानी से कुकर में ये रैड वेलव बिना माइक्रोवेब, बिना अवंग, बिल्कुल बेकरी स्टाइल, और बिना अंडा, बिना कंदेंस मिल्क, और आज की जो कपकेक है, वैलन्टाइन दे स्पेशल रैड वेलवेट कपकेक, इसको आज मैं बनाऊंगी कुकर में, हम किसी भी काच के कपको इस्तमाल नहीं करे अगर आपके पास पहले से बेकिंग में यूज किया हुआ नमक है तो आप वो यूज कर लीजे, ऐसा करने से फिर कुकर बिल्कुल अवन जैसा काम करता है, अब हम लगा देंगे लेट, तो जब अब लेट लगाए, तो इसकी रबर निकाल दें, और हमें विसल की भी जरू चलनी पर अब हम डालेंगे एक कप मैदा, मेजरमेंट के लिए आप एक कप ले लें और उसी कप से सारा मेजर करें, तो आपको कोई कंफ्यूजन भी नहीं होगा, साती हम लेंगे आदा कप पाउडर शुगर यानि चीनी का पाउडर, आप मिक्सी बेच चीनी को पीस लें, पीस करके इस प्रकार से पाउडर बना लें, अब मैज में डाल रही हो, वन टी स्पून बेकिंग पाउडर, और आदा टी स्पून डालेंगे बेकिंग सोडा, या निखाने वाला सोडा, मीठा सोडा, इससे केक बहुत ही बढ़िया फ्लफी होगी, अब इसमें हम डालेंग एक छोटी चमच कोको पाउडर, अगर आपके पास कोको पाउडर है, तो डाल लीजे, अगर नहीं है तो मत डालिए, उसके बगेर भी आपकी रैड बिल विटके बन जाएगी, बस कोको पाउडर डालेंगे, अब सभी चीजों को इस प्रकार से चान लेंगे, चानने से सब चान लिया, अब एक बार एक स्पून से आप इस तरह मेला दे, अब इसमें मैं डालूंगी एक चोटाई कप ऑईल, एक चोटाई कप मान के चलिए, चार बड़े चमच के करी ऑईल है, आप यहां पर बटर भी डाल सकते हैं, लेकिन जो भी आप ऑईल लेना, तो वह आप ब जो बिल्कुल न्यूटरल फ्लेवर का हो, यह बहुत ही जरूरी है केक मैं, यह मैंने लिया है, एक कप मिल्क, यानि दूद, दूद बिल्कुल अबला हुआ रूम टेंपरिचर पर है, बिल्कुल नॉर्मल टेंपरिचर पर, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, और एक जेंटली एक दम इसको हम मिक्स करेंगे, बहुत तीजी से बिल्कुल मिक्स नहीं करेंगे, वहनना केक अपकी उतनी फ्लफी नहीं बनेगी, तो अभी मुझे इसकी कंसिस्टेंसीब को पॉफेक्ट लग रही है, आप देख रहे है ना, कि रिविन से बन रहे है, ना ही पर दो छोटी चमच नीव करस भी डाल सकते हैं, और ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा कि केक खटा हो जाएगा, केक बिल्कुल भी खटा नहीं होगा, थोड़ से डाल देते हैं, वनिला एसेंस, यह बिल्कुल ऑप्शनल है, इससे बढ़िया फ्लेवर आजाए, मार्केट चैस हमारी रेड वेल्वेट केक को देगा, रेड कलर, तो पहले थोड़ा रालेंगे, यानि छोड़ी चमच, अगर जरूद हो तो और रेड करेंगे, और देखे, कितना बढ़िया रेड कलर आ गया है, कोई ऐसी प्राब्लम नहीं है, कि आपको लिकुड कलर ही चाहिए, फूड यह वाला आपके पास घर में अबलेबल है, तो यह साइज ले लेजे, यह अबलेबल है तो यह ले लीजे, बहुत ही आपको मिल जाएंगे, जो हम पाती वगरा में यूज करते हैं, सस्ते से होते हैं, तो इस पेपर कप में बहुत ही आसानी से कुकर में कपकेक बना सकते है तो मैं थोड़ा मीडियम साइज वाला ले लेती हूँ इसमें सही साइज की बन जाएगी तो यह में ले लेती हूँ चार से पार्च पीसे जो मेरे कुकर में आ जाए अब पेपर कप में डारेक्ट मत बैठ डालिएगा आप क्या कीचे एक दो बूंद ऑईल लेकर की इसको कप बिल्कुल तैयार है और हम लेते हैं केक बैट ow बैटर को कप में डाल देंगी पूरा ऊपर तक कप को बिल्कुल नहीं बहरेंगे क्योंकि केक बेक होगी तो फूलेगी भी है ना तो इसलिए आप ठोड़ी सी स्पेस छोड़ें उपर तो मैं पूरा उपर तक नहीं फिल करूंगी तीन-चौधाई के हिसाब से हम इसे भर देंगे यह देखिए बिलकुल इस तरह से मैं नहीं उपर स्पेस छोड़ दी है इसी तरह हम सारे कपको फिल कर लेंगे तो यह देखिए सभी को मैंने कर लिया तैयार अब एक बार तबको टैप कर देंगे जिससे भी जो भी एर बबल्स होगे न वह हट जाएंगे तो कुकर हो गया है बिलकुल गरम इसका लिट आएंगे बहुत हीट है तो हम सब कम थोड़ा सा धनी से करेंगे अब आपको अपको पस कोई स्टेंड हो तो लगा दीजे मैं ये छोटी सी कटोरी सी ले रही हूँ ये बीच में रग देंगे इस तरह से क्योंके अब इसके ऊपर हम रख देंगे इस तरह से हमारे कपकेक की ग्लासेश जितने आजाएं एक बार में उतने आप रख दीजे तो इस तरह से मैंने सभी कप्स को फिट कर दिया अब हम इस पर लगा देंगे लेट और लिट लगा करके बिल्कुल लो फ्लेम पर लगबग 30 से 35 मिनट के लिए हम इसी तरह लो फ्लेम पर इसको अपने देंगे और बीच में जरूर हम 25 मिनट बाद चेक करेंगे के हमारी केक् कोकर, हीटिंग फ्लेम सब चीज़ डिफरेंट होती है तो हीट में भी वेरियेशन हो जाता है और ताइम में थोड़ा उपर नीचे हो सकता है तो अब आदा गंटा हो चुका है तो चलिए चेक कर लेते हैं अपनी कपकेक को ओ वाव अब देख सकते हैं कि हमारी कपकेक कितन बोडिया बनी है तो कोई भी टूथिक लीजे या कोई भी नाइफ ले लीजे और इस तरह से हम डाल कर देखते हैं बिल्कुल पॉफेक्ट हमारी टूथिक बिल्कुल क्लीन आई है अगर आपको लगे कि टूथिक पे लगा गया है तो आप पांच वरेट और लो फ्लेम पर मैं इसको निकालती हूँ और केक को थोड़ा से थंडा होने देंगे जैसे पॉफेक्टली सेट हो जाएं तो यह लीजे अब हमारी कपकेक्स हो गई है बिल्कुल ठंडी और एकदब पॉफेक्ट यह देखिए कितनी सॉफ्ट और स्पॉंजी आप इसका स्पॉंज रही हो यह बापरस उपर आ रही है बस यह देखिए एकदम सॉफ इस्पॉंजी विकम मार्केट जती है हमारी कपकेक्स बनी है और यह मैंनली है विप क्रीम पाइपिंग बैग में आप चाहें तो इसको विप क्रीम से सजा दें या फिर आप किसी भी केक वाले स्प्रिंकल चॉक्लिट फेक्स चॉक्लिट को ग्रेट करें और उससे सजा दें तो यहां में टाल रही हूं थोड़ी सी सिल्वर वाल्स और यह देखिए हमारी रच वैललबिट कपकेक कितनी सुंदर लग रही है किसीकी विम्भू में पानी आ जाएगा लग रही है, कोई बेगी है और कोकर में बनाईए इतनी जटबट अब इसके उपर लगा देती हूँ थोड़ा सा रैड लुक देने के लिए फुटी फुटी चैरी है तो चैरी लगा दीजे आप सजा किसी भी तरीके से सकते हैं या आप इसी कपकेक का थोड़ा सा रैड बलबेट केक ले उसे चूरा सा बना लें उसको भी डेकोरेट कर सकते हैं इसके उपर तो लीजे हो गई आपकी कुकल वाली रैड बलबेट कपकेक तयार देखिये है एकदब माउथ वाटरी तो चलिए अब मैं कपकेक को कर लेती हूँ यहां से कट बहुत ही आसान हो जाता है इस तरीके के कप्स में बनाना इस सब कर दीघ्एक सिर्पके और यह देखिए इसकी जाली अब इसकी जाली देख सकते हैं मैने कप्स अचा दिए हैं कि कितनी ऊपर फैक्ट सिपॉंजी यह देखिय देखिये है इसकी अब जाली देख सकते हैं पर्लक हमारी कंपकेक्स तयार हूई है मैं खालेती हो क्थ launches को क लग रही है न सुंदर तो बस अब आप सोचिए का मत फटाफट किचिन में जाहिए और मेरी रेसेपी से फटाफट से ये कपकेक बनाएए और सभी को कर दीज़े बेलेंटाइन डे पे खुश मुझे पूरी उमीद है कि आपको मेरी ये बहुत ही आसाम सी पॉंजी मॉइस्ट रेड बाल विट कपकेक बनाने की रस्ट भी बहुत पसंद आई होगी तो आप जरूर बनाएं और मुझे बताएं कि आपकी कैसी वनी अगर आपको वीडियो अच्छा नगा है तो प्लीज प सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू पर वाचिंग कुक विट पारूल जै ये जै भालत